पुलिस को जानकारी दी और पुलिस में मौके पर पहुँचकर शव को कबजे में ले लिया और मामले की जान्च सुरू कर दी है मामला हमीरपुर जीले के विवार थाना छेत्र के चकतहां गाउं का है जहां आज सरसो के खेत में एक अज्यात महिला का शव रस्थानी ग्रामिडों ने देखा और इसकी जानकारी पुलिस को दी घटना की जानकारी होते ही मौके में पहुँचे पुलिस ने डॉग स्क्वाइट की मदद से घटना के सुराग हासिल करने की कोशिश शुडू कर दी है फिरहाल बरामद महिला के शव के हाथ पैर बधे थे जिसके बाद इसे रेप और हत्या से जोड कर देखा जा रहा है मौके में पहुचे पुलिस के अला धिकारियों ने इस घटना का जल से जल खुलासा करने का दावा किया है हमेरपूर से संदेब कुमार की रिपोर्ट भूआ है कब देखा था अपने एक बज़े लिए खिट आपके हैं कि किसी और के हैं तो आप यहां यहां से अपने खिट से हरे आरी करका धर कर यह लियर रास्ता है तो मैं जात्तू कि यह लेने कर जाए क्या देखा आपने यह वी चानिया साल रहा है यह ठली लानी अफिन यह आसे गए तो वी चनिया बंद हो हाथ पाऊ तो मैं थोई ध्याद्या खट रही है अजब मुए कज़ें मैं का पुथ हैं सुमें भाग गया घर आए तो घर मामराई का शूज ना बता हूं कितनी उमर होगी लड़की की आउरा था की लड़की है तो लड़की साड़ी पहने के सूट सूट पही रहे हैं अच्छाना बिवार चेत्र में आज लगबग दो बज़े के करीब सौन अमबर के सुछना में लिए कि एक महिला के लाज मिली है मौके पर पुलिस पहुंची तो यह महिला की उम्र लगभग 30 से 25 वर्ष के करीब प्रतीत हो रही है और यह शादी शुदा महिला है इसके संबंद में अभी जानकारी की जा रही है शिनाक करने के कोशिश की जा रही है हमारी फील्ड यूनिट और इंसिक यूनिट और स्वार्ट टीम अभी यहां पे है और टीमें इसमें लगा दी गई है और जल्द जल्द इस घटना का नावरंचिया जाए समारे अपना भविश्य इंदु प्रकाश फार्मसी के साथ अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेर करें साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए घंटी बटन दबाए